लखनौ से खबर जहां तेजस का ट्राइल रन आज से शुरू हो रहा है। लखनौ से गोरखपुर के रूट में ट्राइल रन आज हो रहा है। सुभा साड़े छे बजे लखनौ स्टेशन से गोरखपुर के लिए रवाना हो चुकी है ट्रेन। 290 किलोमीटर के इस ट्राइल रन में ट्रेन के सभी खामियों को देखा जाएगा अत्या धुनिक रूप से तेजस को तैयार किया गया है। आईयार सीटी सी के द्वारा देश में पहली बार इस तरह की ट्रेन को चलाने की जम्यदारी भिली है। ट्राइल के समय आईयार सीटी सी और ट्रेन के टेकनिकल स्टाफ ट्रेन के अंदर गतिविधियों को जांचने के लिए मौचूद हैं। बता दे कि 4 अक्टूबर को पहली बार तेजस ट्रेन लखनव से दिवली के लिए रवाना होगी। टायारी इसको लेकर शुरू हो चुकी है। आज ट्राइल रण हो रहा है तेजस का। अर अक्टूबर के शुरुआत में मुखे मंत्री योगी आदितिनात इस ट्रेन को हरी जंडी दिखाकर रवाना करेंगे। लखनों से गोरकपुर रूट पर ट्रेन का ट्राइल रण आज हो रहा है सुभा छे बजे के आसपास। ये ट्रेन ट्राइल के लिए अपने रवाना हो चुकी है। अधिकारी इस दोरान ट्रेन के अंदर मौझूद रहेंगे क्या खामिया हैं ये देखा जाएगा जाचा परखा जाएगा और जो खामिया होंगी उन्हें जल्द दूर कर अक्टूबर महीने में इस ट्रेन की सौगात लोगों को मिलेगी। देश की पहली प्राइवेट ट्रेन है तेजस ट्रेन तमाम सुविधाओं से लैस हाई टेक इस ट्रेन को बनाया गया है शांदार ये ट्रेन होगी सफर आराम डायक होगा और ट्राइल रन आज से इस ट्रेन का शुरू हो गया है पहली बार तेजस ट्रेन लखनों से दिल्ल के लिए रवाना होगी देश की पहली प्राइबेट ट्रेन है तेजस ट्राइल रन आज लखनौ से गोरखपूर के बीच तो कैसी दिखती है अंदर से तेजस ट्रेन ये भी दिखा रहे हैं आपको विज्वल्स के जरी आप समझे हाई टेक सुविदाओं से लैस ये तेजस ट्रेन है और बता दें आपको कियाद से तेजस के टिकेट की भी बुकिंग शुरू होने जा रही है और हमारे साथ लोमस जुड़ गए है सीधे लखनों से हमारे समबादाता उनका हम रुख कर लेते हैं लोमस ट्राइल रन के लिए रवाना हो चुकी है आज ये ट्रेन आम जनता को कब तक इसकी सौगात मिलेगी आज से बुकिंग शुरू हो रही है सुना इस पर मैं आपको बता दू कि आज लखनों स्टेशन से गोरगपूर के लिए ट्राइल रन आज तेजस का शुरू हो चुका है सुबर लगबग साड़े छे बजे ट्रेन स्टेशन पहुँच गई थे और छे पचास में इसका ट्राइल रन शुरू हो गया था क्योंकि ट्रेन के अंदर IRCTC के जो अधिकारी थे वो भी मौझूद थे जो टेकनिकल स्टाफ थी रेलवे की वो भी मौझूद थी और इस 290 किलोमेटर के दौरान ट्रेन में क्या-क्या खामियां आ सकती है क्या-क्या परिशानियों का सामना किया जा सकता है टेकनिकल क्या-क्या फॉल्ट आ सकता है उस सब का जायजा जो अंदर टेकनिकल के स्टाफ मौझूद रहेंगे वो लेंगे और साथ ही जो IRCTC के जो स्टाफ होंगे वो भी जो हालात पैदा होंगे उस समय जो ट्रेन रन कर उसको भी ध्यान रखते हुए उसका भी एक खाका त्यार करेगी कि क्या-क्या यात्रियों को परिशानी आ सकती है क्योंकि इस तरह की ट्रेन पहली बार IRCTC के जिम्मिदारी पर चलाया जा रहा है और अगर आप यह भी कह सकते हैं कि कॉर्परेट युक की शुरुआत रेलबे ट्रेन के अंदर की बात करें comfortable seat बनाया गया और window की बात करें तो एक automatically window slider उसमें रखा गया है कि अगर आप बाहर window के बाहर देखना चाहते हैं तो एक बटन है जो आप उसका इस्तमाल कर सकते हैं window की slide को उपर नीचे कर सकते हैं साथी seat को adjustable बनाया गया है आगे पीछे किया जा सकता है और speed का काफी ध्यान रखा जा रहा है क्योंकि trial run हो गया है तो speed पे ही तेजस को त्यार किया गया है तेजस को लगवा 6 घंटे 10 मिनट में लखनों से रवाना हो करके दिल्ली पहुँच अधिकारी थे वो मौझूद थे हम भी z-media की team exclusive train के अंदर पहुँची थी और अधिकारियों से भी बाचीत हुई अधिकारियों ने कहा कि इस तरह की train जो शुरुआत हो रही है ये train कहीं ना कहीं जो airlines को टकर देने के लिए airlines में जो सुविधाई मिलती है उसको टकर देने के लिए इस train का इस्तमाल किया जा रहा है और corporate युक की भी शुरुआत हो जाएगी ये train अगर trial run में सफल होती है तो 4 October से ये आम जनता के लिए शुरू हो जाएगी और इसका ticket आज से ही booking होना शुरू हो जाएगा फिलाल आपको बता दे कि इस train के ticket का जो rate है वो अभी डिक पे सवार होकर कौन-कौन यहां से रवाना हुआ है चुकि trial run आज हो रहा है इस train का बेहत खास ये पूरी train है latest technology है इस train में गोरखपुर कितने बज़े आज पहुंच रही है चुकि उसके बाद ही लोमस ये साफ हो पाएगा कि कोई खामी इस train में नहीं रही बताया जा रहा है कि साड़े दस से ग्यारा बजे की बीच में train को गोरखपुर पहुंचना है क्यूंकि बीच में कई जगह पे train को रोका जाएगा कई सारे जो technical fault उसको देखे जाएंगे train क्यूंकि पहली बार इसको trial run किया जाएगा तो उसको लगबग धीमे से fast रफतार पे ले जाया जाएगा तो हर technical fault को हर station पे रोक करके देखा जाएगा क्यूंकि अभी सुबह में बाधसानगर पे भी रोका गया था जो उनके दर्वाजे थे उनको चेक किया गया था कि दर्वाजे सही से जो automatic pressure से काम करते हैं वो काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं साथ ही क् अंदर में RCTC के अधिकारी थे वो हर एक बिंदूों का ध्यान रख रहे थे कि जिस तरीके से तेजस को तियार किया गया है तेजस उसी धर्रे पे चल रही है कि नहीं जिस speed के लिए तियार किया गया है उसी speed पे वो चल रही है कि नहीं जिस अत्यादूनिक तोर पे यात्र वो भी मौजूद थी, वो स्पीड का ध्यान रख रहे थे, वो यात्रियों की comfortable feel करवानी की बात कर रही है, IRCTC, वो comfortable यात्रियों को feel हो पाएगा कि नहीं हो पाएगा, उसका भी काफी ध्यान दिया जा रहा था, साथ ही आपको बता दे कि जो IRCTC के अधिकारी वहाँ पे पाना होगी और लगबग 12-10 के आसपास ट्रेन दिल्ली पहुंचेगी, नई दिल्ली रेलवे स्टेशन पहुंचेगी, तो कहीं न कहीं 6 घंटे 10 मिनिट का ये पूरा रन रखा गया है, और इसको एकदम एरलाइन्स के तरह पे, एरलाइन्स की जो सुबधाएं मिलती हैं, उस तरहिके से डिजाइन किया गया है, उस तरहिके से पूरे कमफर्टेवल जो यात्रियों को सुबधाएं मिलने वाली हैं, वो एरलाइन्स की सुबधाएं एक तरह होगी, बिल्कुल, लोमस, बड़ी सौगाती यात्रियों के लिए तो होगी ही, लेकिन कितना, अब चुक और ये ट्रायल रूप से आज रन की जा रही है, लगवा 290 किलोमेटर का ये रन है, लखनों से गोरखपूर के तरफ ये ट्रेन जाएगी और सभी खामियों को देखा जा रहा है, साथी ये आपको बता दे कि इस तरह की ट्रेन की जोरत जो इंडिया में काफी दिनों से थी क्योंकि लगाता लोगों की शिकायत थी कि जिस तरीके वो पेड करते हैं, जिस तरीके से अपने टिक्टो में वो रकम देते हैं, लेकिन उस तरह की सुबधाएं एक आम यात्री को नहीं मिल पाता है, लेकिन आपको उसी सुबधाओं को ख्याल रखते हुए, आयर सी टी सी इने उनी सुबधाओं को ख्याल रखते हुए, जो सुबधाओं यात्री को मिलनी चाहिए, वो सुबधाओं को काफी ख्याल यहाँ पे इस ट्रेन में रखा है, क्योंकि चार तारिक से ये ट्रेन पूरी तरीके से आम यात्री के लिए खुल जाएगी, और पहली बार ट्रे पांकारी देने के लिए